अगर आपने कोई project विल्ड किया होगा उसके लिए अगर आपको ऑज्ट सरवन विल्ड करना होगा spring boot में अगर प्रोंजेक्क किया होता है और खुद का अगर आपको और सरु तो यूजर को एकसस है या यूजर एक्जिस्ट करता है सिस्टेम में है तो हम चेक करेंगे अपना तुछ का और सेर्वर से तो सबसे पहले जोस्प्रिंग की जो वेबसाइट है वहापे जाकर आपको Spring boot starter और server dependency copy करके आपको जो भी आपका प्रोजेक्ट हो का या आपको dependency add करनी है तिक डिपेंडेंस एड करने के बाग आपको यह first application जो फाइल होगी या आपको application properties में paste करनी है बट यह जो data है यह JSON format में है यह होगा हमारा key value pair में होगा तो यहाँ से हमको copy करना है copy करके हम chat gpd से उसको application properties फाइल में convert करेंगे उसका बाद यहाँ पेस्ट कर देंगे पेस्ट करने के बाद हम directly हमारा जो प्रोजेक्ट होगा यहाँ पे अगर हम run करेंगे तो अगर हमको check करना है login page और हमारा port है localhost 8181 8181 slash login अगर हम request raise करेंगे तो यहाँ पे फिलीज साइनिंग का हमारा कुछ का और तो सर्वर्ड यहाँ पे रिस्पॉंड करेगा जो हमने user service में request सर्विस में logic बिल्ड किया है यहाँ पर देख सकते हो कि login है तो इसके थ्रू जहाँ पर हम login कर बाएंगे और चेक करेंगे कि कई यूजर हमारे स्स्मिर में है यह नहीं है कर दो when